बताइए सर।
पाँच युवक गिरफ्तार हुए हैं बहेड़ी पुलिस द्वारा। ये लूट की योजना बना रहे थे। इनसे पूछताछ में तीन मोटरसाइकिल बरामद हुई हैं और पंद्रह से ज़्यादा मोबाइल।
लूट डकैती के आरोप में पांच धरे गए। बरेली के बहेड़ी थाना पुलिस ने लूट और डकैती के आरोपियों को पकड़ लेने का दावा किया है। पुलिस के मुताबिक बरेली की बहेड़ी थाना पुलिस ने चेकिंग के दौरान यूपी और उत्तराखंड के कई जिलों में लूट और डकैती डालने वाले पांच शातिर बदमाशों को गिरफ्तार किया है। पुलिस के मुताबिक पकड़े गए बदमाशों के कब्जे से लूटे हुए पंद्रह मोबाइल, तीन मोटरसाइकिल और अवैध असलहा बरामद हुआ है। ये शातिर बदमाश पिछले कुछ दिनों से शहरी इलाके में मोबाइल लूट की वारदातों को अंजाम दे रहे थे। मीडिया से बात करते हुए एसपी देहात डॉक्टर संसार सिंह ने बताया कि पिछले कुछ दिनों से बरेली शहर से देहात तक लूट की वारदातें बढ़ रही थी, जिसके बाद पुलिस टीम को लुटेरों की धरपकड़ के लिए लगाया गया। मुखबिर और इलेक्ट्रॉनिक सर्विलांस के जरिए पता चला कि बरेली के ही बदमाश यूपी उत्तराखंड के बॉर्डर जिले में लूट की वारदातों को अंजाम दे रहे हैं, जिसके बाद पुलिस ने मुखबिर के जरिए इन बदमाशों को
हो गया?
सर हाँ बताइए सर।
पकड़ने का जाल बनाया।
पाँच युवक गिरफ्तार हुए हैं बहेड़ी पुलिस द्वारा। ये लूट की योजना बना रहे थे। इनसे पूछताछ में तीन मोटरसाइकिल बरामद हुई हैं और पंद्रह से ज़्यादा मोबाइल। मोबाइल को चोरी करते थे, मोटरसाइकिल को चोरी करते थे ये लोग। ये इनमें से कई लड़के पढ़े लिखे हैं, अच्छे परिवारों के हैं और अपने जेब खर्च के लिए इस तरह का क्राइम करते थे। इनके कुछ का पहले से क्रिमिनल हिस्ट्री भी है। इनके आगे कार्रवाई करेंगे, कुछ की क्रिमिनल हिस्ट्री और पता कर लगाई जा रही है कि पहले तो इनका कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं है।
किस तरह से गाड़ियाँ उठाते थे ये लोग? ये शादी बारातों में जाते थे किस तरह से?
जो।